विजयपूर में तंबाकु सेवन से दुषपरणाम एवं कोटम 2003 के अधिनियम के संबंधित एक दिवस परिक्षन कार्यकरम का आयरजन किया गया विजयपूर शहर के जिला प्रशासन, जिला पंचायर, जिला स्वस्त एवं परिवार, कल्यान विभाग, जिला सरिविक्षन विभाग और जिला तंबाकु नियंतरन घाटक के सहाभवविक्ता में आज तंबाकु सेवन से दुषपरणियम एवं कोटम अधिनियम 2003 के एक दिवस परिशिक्षन कार्यकरम को खिया गया, कार्यकरम के अंतरगर्द जनता को तंबाकु जैसे जहरीले प्रदात से होने वाले हानियों के संबंदित और गात कराना, आज की योगिन में तंबाकु का प्रभाव बच्चों से लेकर बूड़ों पर अपना प्रभाव डाला है, ऐसी चुस्ती अभियास से तंबाकु खाने वालों को कैंसर जैसे भयानक बिमारी का सामना करना पड़ता है, ऐसे खतरनाक बिमारी से बच्चने के लिए ऐसी तंबाकु चीजों से दूर रहना चाहिए, आज कल प्राथिमी बच्चे जहरीले प्रदात को खुले खा रहे हैं, ऐसे क्यों हो रहा है इस पर विचार करना चाहिए, तंबाकु उत्पातन पर सरकार ने पाबंदी लगाया है, फिर भी ये खुले आम पान शॉप एवं दुकानों में खुले आम बेचा जा रहा है, इस विशे पर तंबाकु नियंतरन कानुन कोटपा 2003 के अंत जाने वाला हो या खुले आम उसका सेवन करने वाला हो, उस पर दंड विधन विधानों का उलनगन क्या गया है, जनता को हमारा संदेश है के तंबाकु जैसे जहरिले पधार्ट से दूर रहा करे, स्वस्ते जीवन को जीए